बांगलादेश में मुख्य सलाहकार प्रोफेसर मुहम्मद यूनूस के नेतरित्व वाली अंतरिम सरकार का विस्तार किया गया। शुक्रवार को उनकी टीम में चार और सलाहकार शामिल हुए। नए सलाहकारों में अर्थशास्त्री वही दुद्दीन महमूद, पूर्व अंतरिम सरकार की सलाहकार परिशत में सदस्यों की संख्या 21 हो गई। सरकारी नौकरी कोटा सुधारों पर विद्रोह के बीच पिछले हफते शेक हसीना के नेतरित्व वाली सरकार के पतन के चार दिन बाद नोबेल पुरसकार विजेता यूनूस और तेरह अन्य सलाहकारों ने 8 अगस्त को शपत ली थी। दो सलाहकारों ने 11 अगस्त को और एक ने उसके एक दिन बाद शपत ली। अधिकांज सलाहकार नागरिक समाज के लोग, शिक्षाविद, गैर सरकारी संगठन से जुड़े हुए हैं, वही दुद्दीन महमूर प्रतिष्थित धाका विश् अगस्त को इस अंतरिम सरकार के मुख्य सलाहकार के विशेश सहायक के रूप में नियुक्त किया गया था। जबकि जहांगीर आलम चौधरी बॉर्डर गार्ड बांगलादेश के पूर्व महानिदेशक हैं। सरकारी नौकरियों के लिए कोटा प्रणाली को लेकर छातरों के आंदोलन से उत्पन बड़े पैमाने पर विद्रोह के कारण शेक हसीना ने इस्तीफा दे दिया था और पांच अगस्त को गुप्त रूप से भारत के लिए रवाना हो गई थी। विश्वस्तर पर माइक्रो फाइनेंस के जनक के रूप में पहचाने जाने वाले 84 वही दुद्दीन महमूद ने कैम्बरिज विश्व विद्याले से एकोनोमिक्स में पीचडी की डिगरी हासिल की और धाका विश्व विद्याले में प्रोफेसर थे। वह बांगलादेश की कार्यवाहक सरकार के पूर्व सदस्य थे और फाइनेंस और योजना मंत्राले के प्रभारी थे। वह वर्तमान में सन्युक्त राष्ट्र विकास नीती समिती UNCDP के सदस्य South Asian Network of Economic Research Institutes SNEI के प्रेसिडेंट और बांगलादेश में इंटरनेशनल ग्रोथ सेंटर के अनुसंधान कार्यक्रम के वरिष्ट सलाहकार हैं। उन्होंने अंतराष्ट्रिय खाद्य नीती अनुसंधान संस्थान IFPRI में वरिष्ट सलाहकार के रूप में काम किया था। और वह इसके साल 2003 से 2013 तक अध्यक्ष रहे। यहां बांगलादेश में MFI NGO के माइक्रोफाइनेंस कार्यक्रमों के वित्पोशन के लिए एक शीर्ष संस्थान है। वह PKSF की सहयोगी संस्था इंस्टीट ओफ माइक्रोफाइनेंस आई एनेम के संस्था पकध्यक्ष भी उन्होंने आर्थिक विकास और आर्थिक नीती पर काफी काम किया और लिखा है। वही दुद्दीन महमूद को योजना मंत्राले और शिक्षा मंत्राले का प्रभार दिया गया है। अली इमाम मजूमदार पूर्व कैबिनेट सचिव अली इमाम मजूमदार को मुख्य सलाहकार डॉक्टर मुहम्मद यूनूस का विशेश सहायक नियुक्त किया गया है। 1950 में जन्मे मजूमदार 11 फरवरी 1977 को एक प्रशासनिक अधिकारी के रूप में बांगलादेश सिविल सेवा में शामिल हुए। मजूमदार ने 1997 में सिलहट जिले और कौक्स बाजार जिले के जिला आयुक्त के रूप में कार्य किया। 2004 में मजूमदार श्रम और रोजगार मंत्रालय के सचिव बने। 31 अक्टूबर 2006 को मजूमदार को कार्यवाहक सरकार के मुख्य सलाकार का प्रधान सचिव नियुक्त किया गया। 6 दिसंबर 2006 को वह बांगलादेश के कैबिनेट सचिव बने। मई 2007 में उन्होंने बांगलादेश की तीनों सशस्त्र सेनाओं के प्रमुखों के पद बढ़ाने के प्रस्ताव को मन्जूरी दी थी। 19 नवंबर 2007 को कार्यकाल एक वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया। उन्होंने अपनी सरकार को बताया कि बांगलादेश की स्वतंत्रता की घोष्णा संबंधी दस्तावेज गायब हो गया है। वह सोनाली बैंक के अध्यक्ष भी रहे। मजूमदार 28 नवंबर 2008 को सिविल सेवा से रिटायर हुए। जहांगीर आलम चौधरी लेफटनेंट जनरल सेवा निवरित जहांगीर आलम चौधरी ने अंतरिम सरकार के ग्रह सलाकार ब्रिगेडियर जनरल सेवा निवरित सखावत हुसैन की जगह ली है। क्योंकि अंतरिम सरकार ने अपनी सलाकार परिशद में कुछ बदलाव किये हैं। जहांगीर आलम चौधरी बॉर्डर गार्ड बांगला देश, BGB के पूर्व महानिदेशक है। जहांगीर आलम के पास ग्रह मंत्रालय के अलावा क्रिशी मंत्रालय का भी प्रभार रहेगा मुहम्मद फॉजुल कबीर खान एक अन्य नए सलाकार मुहम्मद फॉजुल कबीर खान को बिजली, उर्जा और खनिच संसाधन मंत्रालय का प्रभार दिया गया है फॉजुल कबीर खान के पास ही सड़क परिवहन और पुल मंत्रालय और रेल मंत्रालय का भी जिम्मा है वह देश के पूर्व बिजली सचिव रहे हैं कबीर खान ने धाका विश्व विद्यालय से एकोनोमिक्स ओनर्स में बिये किया और 1989 में अमेरिका की बोस्टन यूनिवर्सिटी से एकोनोमिक्स में पीचडी की डिगरी हासिल की वह अमेरिका की दो यूनिवर्सिटी में इंक्ट्रक्टर रहे बाद में सिंगापुर यूनिवर्सिटी में सीनियर लेक्चरर रहे उसके बाद उन्होंने वर्ल्ड बैंक के लिए काम किया 1998 से 2007 तक वह वर्ल्ड बैंक की एक कंपनी के बांगलादेश में CEO रहे 2007 से 2009 तक वह बिजली सचिव रहे यूनूस ने कहा भारत के साथ बहतरीन रिष्टों की तमन्ना भारत के एक News Channel Times Now को दिये गए इंटरव्यू में मुहमद यूनूस ने कहा भारत को बांगलादेश के लोगों के चुने हुए नेता के साथ काम करना है हमारे और भारत के बीच रिष्टे बहतरीन होने चाहिए ना की ऐसा रिष्टा जिसमें हम दोनों एक दूसरे को शक की नजर से देखें BBC हिंदी की एक रिपोर्ट के अनुसार बांगलादेश में उच्चायुक्त रही वीना सीक्री ने कहा प्रोफेसर यूनुस को विदेशों में सभी उनके काम के लिए जानते हैं हमें देखना होगा कि आने वाला समय भारत और बांगलादेश के लिए कैसा होगा प्रोफेसर यूनुस के शपत लेते ही पी-एम नरेंद्र मोधी ने तुरंत बधाई दी ये बताता है कि बांगलादेश में जो भी सत्ता में हो भारत उसके साथ काम करना चाहता है